Hello everyone, जो भी आपके bridges बनते हैं, flyer बनते हैं, आपके buy rate का काम होता है, या फिर आपका ROV बनता है, road over grip, तो इन सम्में आपने एक चीज़ देखी होगी, वो है आपका pedestal, तो pedestal आपका एक तरह से mini column होता है, एक छोटा सा column होता है, जिसके उपर हम लोग bearing को fix करते हैं, और पूर पेडिस्टल में steel reinforcement कैसे लगा हुआ है, आप उसको visualize नहीं कर पाऊगे, तो आप उसका bar bending schedule नहीं बना पाऊगे, तो आज के session में जो आप सीखने बाले हैं, वो है आपका pedestal में, आपका steel reinforcement कैसे लगता है, जिसके थो आप उसका पूरा का पूरा VBS बना सकते हैं, तो दोस्तो पूरा major bridge का drawing है, तो उसमें आप देखें, आपको यह सामने एक pier का drawing देख रहा है, तो आप देखें यह pier cap की उपर आपके pedestal लगाया जाते हैं, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होंगे, यहाँ पे पेडिस्टल लगाया हुआ है, यह आपका पहला pedestal है, और यह आपको यहाँ पे चौते पेडिस्टल मिल जाएगा, तो इस तरह से आपको यहाँ पेडिस्टल दिये हुए है, और इसका मैं आपको reinforcement drawing दिखाता हूँ, ताकि आपको समझ में आएगा किस में still reinforcement किस तरह से लगाया जाता है, चलिए मैं आपको इसकी reinforcement drawing में लेके चलता हूँ, तो अब इसके नीचे यह आपका peer cap आएगा, जो कि आप देख सकते हैं, मैं इसका color change करता हूँ, ताकि आप इसको अच्छे से feel कर पाएं, यह आपका peer cap आएगा, और यहाँ पे लिखा हुआ भी आप देखिए, तो यह आपका क्या है, प्लान है, और यह आपका section है, अब इसमे मैं आपको pedestal के man bar दिखाता हूँ, जो कि 5 और 6 number है, उसके बाद इसमें आपकी rings आ रही है, S2 और S3, और उसके बाद इसमें आपका mass reinforcement आएगा, तो पूरे के पूरे pedestal में आपको 5 से 6 तरह का reinforcement आपको यहाँ पे दिखाई देगा, मैं आपको यहाँ पे mark करके दिखाता हू कि कितने तरह का reinforcement है, तो आपको समझ में आएगा, इसमें आप देखेगे तो आपका 5 number reinforcement आ रहा है, फिर आपका 6 number reinforcement आएगा, फिर आपका S2 reinforcement आएगा, फिर आपका S3 reinforcement आएगा और इसमें हम लोग एक mass भी प्रोवाइड करेंगे, तो यह देखेगे, आपको यहाँ पे डेटेल में भी लेके चलूँगा जो कि आपको यहाँ पर साइड में यह दिया हुआ है और दोस्तों यह आप इसी तरह से Bridges, Flyover, Underpasses, Byaduct, Calvert का काम सीखना चाहते हैं तो मैं आपके लिए लेके आया हूँ Bridge Project की Quantity Serving और Billing के Online Live Session जो कि 25 फरवरी से हमारे Application Re-Inforce में साम को 9-10 में Live होंगे जिसको आप Google Play Store पर जाके Download कर सकते हैं तरवाइस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा आप वहाँ पर जाके हमारा Application Re-Inforce डाउनलोड कर सकते हैं यह पूरा 45 देज का Training Program होगा जिसमें डेली एक घंटे मैं आपके साथ आके Live Discussion करूँगा जिसमें मैं आपको जो आपके Bridge के Projects होते हैं जो आपके Flyover हैं जो आपके EnterPasses हैं उनका पूरा Construction Process साइट की वीडियो के साथ Animation के साथ और Drawing के साथ मैं आपके साथ डिसक्स करूँगा और जो आपके Bridge के Projects होते हैं quantity serving का काम कैसे होता है, foundation है, service structure है, super structure है, pile foundation है, bell foundation है, आपकी बिलिंग कैसे होती है, ये सारी चीज़ां आपको 45 डेस के live session में आपको सीखने को मिल रही होगी, और इस training program में हमें आपको बड़े बड़े जो major bridges के projects होते हैं, उनका मैं आपको complete case study दूँगा, starting से लेके handover तक वो भी आपके live drawing से सीधा excel seat पे, तो मैं ये जाके देखिए, अगर आपको देखके लगे कि नहीं एक 45 डेस का training program आपके career में value addition करेगा, आपके career में J curve लेके आएगा, आपको growth देगा, तो आप इस training program को join कर सकते हैं, और उसका जो fees है, वो है मात्र आपका 5,99 रुपए, तो आप जाएए, एक बार इसका free demonstration देखिए, और इस training program में enroll करिए, मिलते हैं 25 परवरी को live session में, तो चलिए मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ, 5 number reinforcement, थोड़ा सा zoom करता हूँ, तो ये देखिए आपको ये 5 number reinforcement, आपको ये दे रखा है, ये आपका 5 number reinforcement, तो आप ये देख सकते हैं, ये आपको दे रखा है, 5 number reinforcement, तो जो आप ये गोले देख रहे हैं, ये सारा क्या है, ये आपका 5 number reinforcement है, आप plan में देख रहे हैं, इसलिए आपको यह गोला दिख रहा होगा तो यह आपका क्या है पांच नमर रिंफोर्समेंट है तो आप देखेंगे इस साइड आपका यह पांच नमर रिंफोर्समेंट है जिसमें आपके 6 बार है और 6 बार आपके दूसरी साइड भी आएंगे तो यह भी आपका 5 नमर रिंफोर्समेंट ह होता है है यह देखंगे यह भी क्या है आपका 5 नमर reinforcement है तो यह देखेंगे total पांच नमर बार कितनी आ रहे हैं आपके छह साइड है और छह आपके दूसरी साइड है तो total आपके 12 reinforcement आ रहे है ठीकिन अब इस चीज की reinforcement का shape कैसे होगा वो देखने के लिए मैं आपको schedule में लेके चलता हूँ तो यह देखेंगे आपको schedule दे रखा है यह देखेंगे यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर पूरा schedule मिल जाएगा यह दे रखा है यह देखेंगे pedestal में किस तरह से reinforcement इसका पूरा schedule इन्हों नहीं यहाँ पर देखा है यह देखेंगे यह pedestal के reinforcement का आपको यहाँ पर सेडिल दे रखा है तो इसमें आप देखेंगे आपको 5 नमर reinforcement दे रखा है यह बार आयम का बार है ठीकिन और यहाँ पर आप देखेंगे तो यह लिखा हुआ है आपका 6 बार आ रहे हैं दोनों साइड आ रहे हैं तो आपके 6 दोनी 12 बार हो गए इन्टू इन्होंने 8 कर रखा है तो यह 8 क्यों कर रखा है आपको पता है चलिए मैं आपको बताता हूँ 8 इन्होंने इसलिए कर रखा है क्योंकि इस आया हुआ है यह दिखिने यह सग का पांच निमर बार का यह आपका आईगा बेस लेखा है उन्हें बेस आपको यहां पर दे रखा है वinkyट्न लेका और यह सरे अधा यह न्यों आपको यह provalी ओवले में कितना होगा वो आपका टी ला duplic Cr Trustees रख느ollar तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि जो 5 नमर बाहर है जो कि pedestal में गा तो उसका shape किस तरह से होगा उसकी dimensions आप यहां से निकाल सकते हैं तोटल बाहर कितने होंगे आप दे सकते हैं आपका 6 into 2 मतलब आपके 12 बाहर लगेंगे 5 नमर एक pedestal में और टोटल हमारे 8 pedestal हैं तो आप 8 से multiply कर लिजे कितना आएगा 96 आपके 5 नमर reinforcement हो जाएगे तो आई होप अभी आपको समझ में आएगा कि जो 5 नमर reinforcement है वो आपका कैसे लगा एक side आपकी 6 बार लग रहे हैं लगेंगे तो इन्होंने 2 से multiply कर दिया है और आपके 8 pedestal हैं इसलिए 8 से multiply कर रहे हैं तो 6 दूनी 12 और 12 अठे 96 तो टोटल 96 reinforcement लगेगा 5 नमर वो भी आपका 12 mm का और इसकी जो safe होगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह से safe होगी तो आप यहाँ पे देख सकते हैं म आपको यह पहला पेडिस्टल बनाया हुआ है यह आपका दूसरा पेडिस्टल है यह आपका तीसरा पेडिस्टल है और यह आपका चौता पेडिस्टल है और यह आपको 5 पेडिस्टल दे रखा है और यह आपका 6 पेडिस्टल है यह आपका 7 पेडिस्टल है और यह आपका तो आट वो पेडेस्टल है, इसलिए हम वहाँ पर 8 से मल्टीप्लाई कर रहा है, तो जो पेडेस्टल की साइज है, वो आपकी स्टेंड़्स है, यह देखेंगे, आपको 700 बाइ, 700 बहुंद का, यह आपका पेडेस्टल आ रहा है, जिसके उपर आपकी ऐस्टोमेरिक चलिए आंगे reinforcement में चलते हैं, तो आंगे देखेंगे 5 नमब reinforcement के बाद आपका ये आ रहा है, 6 नमब reinforcement, जो कि आपका इस तरह से लगा हुआ ये देखेंगे, ये आपका जो उपर से अगर आप प्लान में देखेंगे, तो आपको डॉट डॉटी देखेंगे, ये सारा हमारा क् क्या है 6 number reinforcement तो आप यह देखेंगे आपका 6 number reinforcement जैसा इस side लगा है same to same आपका यह 6 number reinforcement आपका दूसरी side भी आएगा यह देखेंगे आप यहां से लेके और आपका यह continue यहां तक जितने भी आप यह dotted बार देख रहे हैं सब हमारे क्या हैं यह आपके 6 number बार हैं तो आप देख सकते हैं कि 6 number बार टोटल कितने लगा आठ बार आपके side लगेंगे ठीकिन और यह आपके 8 बार side लगेंगे तो total कितने हो गए आपके 16 बार हो गया है और pedestal कितने हैं आपके 8 pedestal हैं तो 16 को आप 8 से multiply कर दीजे तो उतने आपके यह reinforcement लगेंगे आपके 6 number तो यह 6 number आपको plan में कैसे दिख रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसी चीज़ को आप section में देखेंगे तो यह section में कैसे दिखाई देगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपको 6 number आपको section में कैसे दिखाई देगा यह देखेंगे यह हमारा 6 number reinforcement है यह ऐसा आएगा तो यह side वाले बार है और इस side का जो बार है वो आपका ऐसे लगेगा यह side का बार यह ऐसा लगेगा तो यह यह चीज आपको section में दिखाई दे रही है, यह आप इसको यहां से cut करके देखेंगे, आप इसको यहां से ऐसा cut करिए, यह ऐसा cut मारिये, ठीक है न, और फिर इसको आप यहां पर अपना आँख लागा के इसको देखेंगे, तो यह आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा, तो यह आपका 6 number reinforcement है, जो कि आप देख सकते हैं, आप इन्होंने mention भी किया हुआ है, यह आपका 6 number reinforcement है, ठीक है ना, तो 6 number reinforcement का detail देखेंगे, तो same detail है, जो आपका 5 number का है, बस आपकी अलग-लग dimensions में आ रहा है, यह देखेंगे, आपको यहाँ पर proper detail दे रखा है, 6 number reinforcement का, यह दे multiply कर दिया है, और आपके 8 pedestal है, तो यह आपका 8 से multiply कर रहा है, और यहाँ पर देखेंगे, उन्होंने इसका proper shape बनाया हुआ है, same to same shape है, जैसा आपका 5 number का shape था, same चीज़ है आपकी, यह देखेंगे, same आपका shape बनेगा इस तरह का, जिसमें base आपको 100 दे रखा, और यह D1 आपका कितना है, यह दोने D1 आपको 500 दे रखा है, क्योंकि यह 700 by 700 का आपका pedestal है, तो आपका 6 number reinforcement है, वो आपका total कितना लगेगा, एक side आपके 8 बार है, और दोनों side हैंगे, तो आप देख सकते हैं कि आपका 6 number reinforcement है, वो किस तरह साएगा, तो आपका 5 number reinforcement हो गया, आपका 6 number reinforcement हो गया, उसके बाद देखेंगे, कि जो आपकी इसमें ring लग रही है, वो कैसे लग रही है, तो आप यहाँ पर देखेंगे, इसमें आपकी 2 ring लग रही है, मैं आपको दिखाता ह यह आपका स्ट्रींग या ज़ो कि आपका आउटर में लग रहा है यह देखिए है यह च्छारी है यह आपका स्ट्राइब है यह आपका इस तरह से आईगा जकर आपका इससी चीज को आपका सेक्षन में देखंगे और इसी चीज को आप reinforcement के detail में देखेंगे तो कुछ आपको चीजें इस तरह से दिखाई दे रही होगी, यह देखेंगे, यह इन्होंने आपको यहाँ पर detail दिया हुआ है, यह आपका S2 reinforcement है, 12M का डाया है, और 200M center to center आपका spacing है, और यह इसका safe है, और जो आपका D1 dimension है, वो आपका 620 होगा, क आपका बचेगा, तो इस तरह से आपको नहोंने S2 reinforcement का detail दे रखा है, तो next हमारा reinforcement आ रहा है, आपका S3, तो जैसे आपका S2 ring लग रहा था, स्यम उसी तरह से आपका क्या लग रहा है, S3 ring लग रहा है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते, यह लगा हुआ है, यह देखेंगे, एक ring आपका यह इस तरह से आ रहा है, यह देखेंगे, तो यह क्या है, आपका S3 ring है, जो कि आपको यहाँ पर दे रखा है, यह देखेंगे, यह आपका S3 ring है, और यह आपका इस तरह से लगेगा, तो आप यह देख सकते हैं, और इस चीज़ को आप यह प्लान में देख र और यह ही चीज़ आप reinforcement के detail में जाके देख सकते हैं तो आपको समझ में आएगा कि किस तरह से दे रखा है यह देखिए तो जैसा आपको S2 का दे रखा था Sam to Sam you आपको यह S3 का दे रखा है कि किस तरह से आपकी चीज़ां होती है देखेंगे यह आपको S3 दे रखा है यह 12 AEM का रहेंगे 200 AEM का स्पेसिंग दे रखा है आपका SAM सेप है और आपको देखेंगे जो आपका D1 है वो आपको 620 दे रखा है क्यों कि आपको पता है 700 का पेडिस्टल है दोनों साइट से 44-44 गवर मैनस करोगे तो आपका 620 बचेगा तो कितनी सारी आपको डेटेल्स दी रहती हैं ड्रॉइंग में तो यह आपका पेडिस्टल का रिइंफोर्समेंट है और लास्ट आपका रिइंफोर्समेंट बचाए वो है आपका मैस रिइंफो आपके सेक्शन में समझ नहीं आता है लेकिन जो आप इसको प्लान में देखोगे तो प्रॉपर आपको समझ में आएगा तो यहां पे आप देखेंगे ऊपर से 20 mm का कबर छोड़के इन्होंने यहां पे आपको एक मीस रिइंफोर्समेंट आपको यहां पर डाल रखा है ज एक मेंस आपका यहां पर लगाओगा तो यह डेटेल्स आप यहां पर देख सकते हूं यह एरो दिखा रहा है कि यहां पर दो मेंस हैं 10 mm के जिसको हम M1 नाम दे रहा है ठीक है ना और इस मेंस का अगर आपको डेटेल देखना है तो यह मेंस का डेटेल आपको यहां पर नी pedestal आ रहा है तो यह उन्होंने 2 से multiply किया हूआ है तो 4 pedestal हैं और 1 pedestal में 2 mass लगँ तो आपके 8 mass तो यह हो गया और 2 side आपके pedestal लगँ तो total आपके 16 mass इस तरह के लगने बाले हैं एक peer cap के उपर तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से आपका जो pedestal होता है उसमें आपका steel reinforcement लगाया जाता है अपने 5 number लगाया 6 number लगाया फिर हमने आपका S2 लगाया फिर आपका S3 लगाया और उसके बाद हमने इसमें ये mass reinforcement लगाया तो I hope आपको समझ में आयो कि जो आपका pedestal इसमें steel reinforcement का काम कैस होते दिया आप चाहते हैं कि इस pedestal का हम लोग BBS बन प्रेयोंगी, thank you so much see you in the next video